इसमें ओबीसी वर्ग किधर जा रहा है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी से सभी लोग ऊब गए हैं पूरे प्रदेश में। घोसी की जीत इंडिया गठबंधन की पहली जीत है, यहीं से शुरुआत है, यहीं से भारतीय जनता पार्टी का पतन होने वाला है। और पूरे प्रदेश में ओम प्रकाश राजभर की बात तो छोड़िए, क्योंकि वो तो आज इस दल में है कल उस। बरसात का पीला मेढक निकलता है, आप जानते होंगे उसको, उसी तरह वो हैं, टरटों करते हैं, आज इधर कल उधर। उनकी बात में कोई उधर नर्वस हो चुके हैं और अब उनका कोई सहारा नहीं है।
अच्छा,
वो मंत्री बनने के लिए गए थे भारतीय जनता में, मंत्री भी नहीं बनेंगे।
क्या शुभ नाम है?
रमेश बिंद।
रमेश बिंद। यानी आप निषाद समाज से आते हैं, ओबीसी वर्ग है, तो क्या माना जाए घोसी जीत के बाद तो विपक्षियों में बड़ी ऊर्जा दिखाई दे रही है। इधर बीजेपी कह रही है कि 2024 का चुनाव जो है बीजेपी बड़े मार्जिन से जीतने जा रही है, तो क्या लगता है 2024 में ओबीसी वर्ग किधर जा रहा है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी से सभी लोग ऊब गए हैं पूरे प्रदेश में। और घोसी की जो जीत हुई है वो समाजवादी पार्टी की नहीं हुई, जनता की जीत हुई है।
अच्छा,
जनता की जीत हुई है, जनता ऊब चुकी है पूरे प्रदेश में और पूरे देश में। और उसमें जो है जनता इनको 2024 वाले चुनाव में बुरी तरह हराएगी और समाजवादी पार्टी जो है प्रदेश की 80 सीटों पर कब्जा करने जा रही है।
समाजवादी पार्टी कब्जा करने जा रही है, यानी निषाद समाज भी समाजवादी के साथ है।
80 पूरा बैकवर्ड, ओबीसी, दलित, पिछड़ा सभी समाज जो है समाजवादी पार्टी के साथ, क्योंकि विपक्ष में हम ही लोग जो है भारतीय जनता पार्टी से इस समय मजबूती से चुनाव मतलब लड़ रहे हैं, इसलिए जो है 2024 में।
हाँ, तो भारतीय जनता पार्टी साहब लड़ रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का दावा है कि निषाद समाज उसके साथ है क्योंकि संजय निषाद उनके साथ हैं।
देखिए, गलत बात है। संजय निषाद जो है हम लोगों से वादा किए थे कि हम जो है भारतीय जनता पार्टी में हैं और जब हमारी सरकार बनेगी तो 17 जातियों को अनुसूचित जात का दर्जा दिलाएंगे, लेकिन आज तक वो जो है उसी में गोद में बैठकर जो है कहानी का कह रहे हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। पढ़े लिखे हैं बिंद निषाद मल्लाह केवट में सभी समाज में, उसमें जो शिक्षित परिवार है अब समाजवादी पार्टी के साथ है, क्योंकि आरक्षण 2004 में एक बार मुलायम सिंह हम लोग को अनुसूचित जात में शामिल किए थे, प्रदेश में हम लोग का जात प्रमाण पत्र भी बनने लगा था। फिर 2017 में माननीय मुख्यमंत्री जी अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में हम लोग को प्रमाण पत्र जारी हो गया था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इसको रोक दिया। इसलिए लड़ाई जो है पूरे प्रदेश में 2024 में समाजवादी पार्टी 80 सीटों पर बहुत मजबूती से चुनाव लड़ने जा रही है।
यानी समाजवादी को आप कह रहे बहुत मजबूती से लड़ने जा रही। जो इंडिया गठबंधन बना है, कांग्रेस भी है, समाजवादी, मतलब जितने गैर बीजेपी दल हैं, विपक्षी दल हैं, सब एक साथ हैं, तो इस इंडिया गठबंधन को कैसे देखते हैं?
देखिए, इंडिया गठबंधन से भारतीय जनता पार्टी बौखलाई है। जब से इंडिया गठबंधन बना है पूरे देश में बौखला गई है और इंडिया गठबंधन की यह पहली जीत है। घोसी की जीत इंडिया गठबंधन की पहली जीत है, यहीं से शुरुआत है, यहीं से भारतीय जनता पार्टी का पतन होने वाला है। और पूरे प्रदेश में, पूरे देश में हम लोगों का दरवाज़ा खुला है, इंडिया गठबंधन का दरवाज़ा खुला है। जो और दल इधर उधर हैं, अगर आना चाहें तो उनका स्वागत है। हम लोग इंडिया गठबंधन भारतीय जनता पार्टी से 2024 में बहुत मजबूत चुनाव लड़ने जा रही है।
तो बीजेपी से आप क्यों लड़ने जा रहे हैं? अब बीजेपी 5 किलो राशन दे रही है, कह रहे गरीबों को।
देखिए, ये तो बहकावा है। 5 किलो गेहूं और 5 किलो चावल में हमारा गरीब जी लेगा? ये तो भाई बहकावा है। और गैस सिलेंडर का दाम 400 से आज 1200 है। इतनी कम हुआ है, लेकिन ये तो चुनावी जो लुभावना चेहरा है ना 2024 का, देखिए आप 2024 का जो है ये तो बहकावा है।
200 तो कम हुआ है। क्या लगता है जो 200 कम किए हैं चुनाव को देखते हुए?
ये चुनाव को देखते हुए किए हैं। अभी तो और लोग और सामान पे ये सब कर घटाएंगे और दाम घटाएंगे। ये तो चुनावी माहौल है। जैसे जनता अब जाग चुकी है, अब इनके बहकावे में आने वाली नहीं। और पूरे देश में हमारा इंडिया गठबंधन बहुत मजबूत इस चुनाव लड़ेगा।
अच्छा, तो घोसी में जो हुआ है, क्या लगता है कि पिछड़ा दलित सब बीजेपी को नकारा है?
पिछड़ा, दलित, अति पिछड़ा सभी वर्गों ने जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी से उब चुकी है जनता, उसी तरह से ये इंडिया गठबंधन की बहुत शानदार जीत हुई है। और हम अपने पूरे समाजवादी पार्टी के नेता और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को, इंडिया गठबंधन को बहुत बहुत अपने तरफ से बहुत बधाई देना चाह रहे हैं।
ओम प्रकाश राजभर जी के बारे में क्या कहेंगे? घोसी में पूरी तरह लगे हुए।
ओम प्रकाश राजभर की बात तो छोड़िए, क्योंकि वो तो आज इस दल में है, कल उस दल में, कल उस दल में। उनको क्या कह दें, उनकी बात बताना ठीक नहीं है। जनता अब जाग चुकी है। जो बरसात का पीला मेढक निकलता है, आप जानते होंगे उसको, उसी तरह वो हैं, टरटों करते हैं, आज इधर कल उधर। उनकी बात में कोई दम नहीं है।
अच्छा।
और नर्वस हो चुके हैं और अब उनका कोई सहारा नहीं है। वो मंत्री बनने के लिए गए थे भारतीय जनता में, मंत्री भी नहीं बनेंगे। और दारा सिंह चौहान का भी वही हाल है। अब उसी में ये सब केवल भारतीय जनता पार्टी के बड़ी जातियों के लोग उनको घुमाए टहलाएंगे, कुछ बनाएंगे नहीं।